नमस्कार, आपका स्वागत है Ayurved hindi चैनल पर। आज हम एक बेहद गंभीर और महत्वपूर्ण विषय पर बात करेंगे जिसका नाम है ऑस्टियोपोरोसिस। यह एक ऐसी बीमारी है जिसमें हड्डियाँ कमजोर हो जाती हैं और उनके टूटने का खतरा बढ़ जाता है। आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आयुर्वेद इस प्राचीन चिकित्सा पद्धति के जरिए आप इस समस्या से बचाव कर सकते हैं और इसका प्राकृतिक इलाज कर सकते हैं। ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी स्थिति है जिसमें हड्डियों का घनत्व कम हो जाता है, जिससे वे कमजोर हो जाती हैं और आसानी से टूट सकती हैं। आमतौर पर यह समस्या बढ़ती उम्र के साथ होती है, लेकिन आजकल बदलती जीवन शैली और पोषण की कमी के कारण युवा लोगों में भी देखने को मिल रही है। अब जानते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के मुख्य कारण। पहला कारण है उम्र का बढ़ना। उम्र बढ़ने के साथ हड्डियों का घनत्व स्वाभाविक रूप से घटता है और यह ऑस्टियोपोरोसिस के विकास का मुख्य कारण है। दूसरा कारण है हमारी जीवन शैली। अगर आप नियमित शारीरिक गतिविधि नहीं करते, तंबाकू या शराब का सेवन करते हैं या कैल्शियम और विटामिन डी की कमी वाले आहार का पालन करते हैं, तो यह आपकी हड्डियों के स्वास्थ्य पर बुरा असर डाल सकता है। तीसरा कारण है आनुवंशिकता। अगर आपके परिवार में किसी को ऑस्टियोपोरोसिस है तो आपके इस बीमारी से प्रभावित होने की संभावना भी बढ़ जाती है। आयुर्वेद में कहा गया है कि शरीर में वात दोष की असमानता भी हड्डियों की समस्याओं का कारण बन सकती है। इसलिए आयुर्वेदिक चिकित्सा में वात को संतुलित करने पर विशेष ध्यान दिया जाता है। अब बात करते हैं ऑस्टियोपोरोसिस के आयुर्वेदिक उपचार की। आयुर्वेद में कई शक्तिशाली जड़ी बूटियां और उपचार हैं जो हड्डियों को मजबूत करने और उन्हें पोषण प्रदान करने में सहायक हैं। पहला है अर्जुनारिष्ट। अर्जुन की छाल का उपयोग हड्डियों को मजबूत बनाने और शरीर की समग्र सहन शक्ति बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसका नियमित सेवन करने से हड्डियां मजबूत होती हैं। दूसरा है अश्वगंधा चूर्ण। अश्वगंधा हड्डियों की मजबूती को बढ़ाने के साथ-साथ शरीर की प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाती है। यह शरीर में वात दोष को नियंत्रित करता है, जो हड्डियों की कमजोरी का मुख्य कारण होता है। तीसरा है प्रवाल पंचामृत रस, जो कैल्शियम का एक समृद्ध स्रोत है। यह हड्डियों के पुनर्निर्माण में सहायक होता है और शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करता है। इसके अलावा आंवले की रस यानी आंवले का रस हड्डियों को आवश्यक पोषण देने और शरीर को विटामिन सी की आपूर्ति करने में मदद करता है। सहजन के पत्तों का रस भी एक अद्भुत प्राकृतिक उपाय है। यह कैल्शियम और अन्य मिनरल्स से भरपूर होता है, जो हड्डियों को मजबूत और स्वस्थ रखने में सहायक होते हैं। अब जानते हैं उन आहारों के बारे में जो हड्डियों के स्वास्थ्य को बनाए रखने में मदद कर सकते हैं।
ऑस्टियोपोरोसिस से बचने के लिए आहार में विटामिन और मिनरल्स की प्रचुरता होनी चाहिए। कुछ महत्वपूर्ण फल हैं आंवला, जो विटामिन सी का एक बेहतरीन स्रोत है। यह हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। खजूर, जो कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का एक समृद्ध स्रोत है। इसके अलावा एवोकाडो, गाजर और खरबूजा जैसे फल भी हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं। सब्जियों में पालक, ब्रोकोली, गोभी, शलजम और सप्तरंगी जैसी सब्जियां हड्डियों की मजबूती के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करती हैं। सूखे मेवों की बात करें तो अलमोंड, अखरोट, कश्मीरी बादाम, किशमिश और अनारदाना भी हड्डियों को पोषण देते हैं और उन्हें मजबूत बनाते हैं। लेकिन ध्यान रखें, ऑस्टियोपोरोसिस के मरीजों को कुछ चीजों से बचना चाहिए। एल्यूमिनियम युक्त खाद्य पदार्थ, प्रोसेस्ड और रिफाइंड खाद्य पदार्थ, कैफीन और अल्कोहल का सेवन हड्डियों के लिए हानिकारक हो सकता है। इनसे बचकर आप अपनी हड्डियों का बेहतर ख्याल रख सकते हैं। तेज मसाले और मिर्च का सेवन भी हड्डियों को कमजोर कर सकता है, इसलिए इन्हें भी सीमित मात्रा में लें। अंत में आयुर्वेद का मूल सिद्धांत है शरीर को संतुलित और स्वस्थ रखना। अगर आप सही आहार, नियमित शारीरिक गतिविधि और आयुर्वेदिक उपचार अपनाते हैं तो ऑस्टियोपोरोसिस से न केवल बचाव हो सकता है, बल्कि इसका प्रभावी इलाज भी संभव है। याद रखें, अपने आहार और उपचार को संतुलित रखें और अपने चिकित्सक से परामर्श अवश्य करें। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो हमारे चैनल Ayurved hindi को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। धन्यवाद और स्वस्थ रहें।